दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे spice isle T10 tournament के 20वें मुकाबले के बारे में, जो खेला जाएगा cp vs blb के बीच में। अगर पिच के बारे में बात करें, वैसे तो दोस्तों एक न्यूट्रल विकेट है, लेकिन कल पूरा दिन यहाँ पे बारिश हुई थी, जिससे आउटफील्ड भी स्लो रहेगा और हो सकता है दोस्तों जो एक्स्ट्रा एडवांटेज है वो यहाँ पे गेंदबाजों को मिल सकता है। तो अभी दोस्तों उन्नीसवां मुकाबला यहाँ पे जो लाइव चल रहा है उसकी पिच के अकॉर्डिंग थोड़ा सा आप यहाँ पे आइडिया लगा सकते हैं। अभी हम बात करेंगे सीपी के बारे में, तो इस टूर्नामेंट के अंदर दोस्तों इन्होंने टोटल छः मुकाबले खेले हैं। छः में से तीन मुकाबले विन किए, दो मुकाबले हारे और एक मुकाबला इनका बारिश की वजह से अबैडन हो गया था। और हर मैच का जो स्कोर कार्ड है दोस्तों वो मैंने यहाँ पे मेंशन कर लिया है, जिसे आप यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं। बात करें परफॉर्मेंस की तो अथांजे और कैम्बेल लगातार टीम के लिए ओपन कर रहे हैं और दोनों ने दोस्तों शुरू के चार मैच में ज़बरदस्त स्टार्ट दिया है टीम को, छियासठ, छत्तीस, अठहत्तर, अड़तालीस, लेकिन लास्ट मैच में दोस्तों सिर्फ एक रन बना पाए थे। वहीं पर कैम्बेल ने भी शुरू के चार मैच में सोलह, इकतालीस, तीस और इकतीस किए, लेकिन लास्ट जो मैच था वहां पर अपना खाता नहीं खोल पाए थे। इनके बाद दोस्तों एम नरेन है, जो ज़्यादातर दोस्तों वन डाउन ही बल्लेबाजी करते हैं, लेकिन लास्ट मैच में ये नंबर पाँच पर आए थे। परफॉर्मेंस देखी जाए ग्यारह, चार नाबाद, तीन नाबाद, जीरो और लास्ट मैच में छः बनाए। बैटिंग के अलावा दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग कर रहे हैं। पहले दो मैच में तो विकेट नहीं था, लेकिन लास्ट के दोस्तों तीन मैचेस के अंदर छः विकेट दोस्तों नरेन निकाल चुके हैं। तो बैट और बॉल दोनों में बिल्कुल एक अच्छी पिक रहेगी। इनके बाद यहाँ से के पैटरसन नंबर चार और पाँच पे बैटिंग कर रहे हैं। बैटिंग में पहले मैच में तेरह बनाए थे, उसके बाद से दोस्तों बैटिंग कोई खास नहीं रही, लेकिन बॉलिंग में एक से दो ओवर बॉलिंग कर रहे हैं। शुरू के चार मैच में दोस्तों इन्होंने आठ विकेट निकाले थे। लास्ट मैच में इन्होंने एक ओवर डाला, वहां पर इनको चौदह रन पड़े, कोई विकेट नहीं मिला, तो दूसरा ओवर इनसे नहीं डलवाया था। कैरियन एंड्रयू है, बैटिंग ऑर्डर कंफर्म नहीं रहता। लास्ट मैच में वन डाउन इनको लेकर आए, जहां पर इन्होंने नौ रन बनाए थे। इससे पहले दो मैच में नंबर पाँच और छः पे खेलते हुए जीरो और पाँच नाबाद किए। इनके बाद यहाँ से चार चार्ल्स हैं दोस्तों, बैटिंग में एक मैच में वन डाउन आए थे, जहां पर एक रन बनाए। लास्ट मैच में नंबर सात पर आके नौ रन पे नाबाद थे। बैटिंग के अलावा कभी एक तो कभी दो ओवर टीम इनसे बॉलिंग भी करवाती है। शुरू के चार मैचेस के अंदर इन्होंने दोस्तों तीन विकेट निकाले थे, लेकिन लास्ट मैच में दोस्तों टीम ने इनसे गेंदबाजी नहीं करवाई। इनके बाद जावेल एस टी पोल हैं दोस्तों, जो कि लगभग दो ओवर कंप्लीट डालते हैं। शुरू के तीन मैच में कोई विकेट नहीं मिला था, लेकिन लास्ट के दो मैच में दोस्तों इन्होंने दो और एक करके तीन विकेट पिछले दो मैच में टीम को निकाल के दिए हैं। इनके बाद यहाँ से आदेल बैग्स हैं, एवरेज परफॉर्म रहा है। शुरू के दो मैच में एक विकेट, फिर अगले दो मैच में एक विकेट और लास्ट मैच में एक ओवर डाला, पंद्रह रन, कोई विकेट नहीं। अब तक पांच मैच में सिर्फ दो विकेट निकाल पाए हैं। जावेद हैजर्ड हैं दोस्तों, एक मैच जो लास्ट मैच था उसमें इनकी पारी आई थी नंबर दस पर, जहां ये जीरो रन पे नाबाद रहे थे। इनके बाद आर विलियम है, एवरेज प्रदर्शन है, शुरू के दो मैच में एक विकेट है, फिर अगले दो मैच में एक विकेट और लास्ट मैच में एक ओवर में इक्कीस इन्होंने खर्च किए, कोई विकेट नहीं मिला। इनके बाद निकोबी जोन है, टीम ने बस सिर्फ ऐड किया हुआ है, बैटिंग बॉलिंग नहीं करवा रही। मैचेस के प्लेयर को लेकर दोस्तों अगर कोई भी चेंजेस वगैरह होगा तो उसकी इन्फॉर्मेशन आपको हमारे टेलीग्राम में मिलेगी और टेलीग्राम ज्वाइन करने का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
अब हम बात करेंगे BLB के बारे में। उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो भाई की मेहनत के लिए और दोस्तों मोटिवेशन के लिए एक लाइक ज़रूर कर दें। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर दबा लें। BLB की टीम ने भी दोस्तों छः मुकाबले खेले हैं। छः मुकाबलों में से दोस्तों इन्होंने दो मुकाबले विन किए हैं, तीन मुकाबले हारे हैं, एक मुकाबला दोस्तों इनका भी अबैडन हुआ था। और हर मैच का जो स्कोर कार्ड है वो दोस्तों आप यहाँ पे देख लीजिएगा। बात करें परफॉर्मेंस के बारे में तो बैटिंग ऑर्डर में दोस्तों ये हमेशा कोई ना कोई चेंजेस करते रहते हैं। डी स्मिथ पिछले तीन मैच से लगातार ओपन कर रहे हैं और एडवर्ड्स पिछले दो मैच से ओपन कर रहे हैं। इससे पहले जोश नेल है दोस्तों वो ओपन किया करते थे। अगर स्मिथ के बारे में बात करें तो सोलह, बाईस, अठारह, पैंसठ नाबाद और लास्ट मैच के अंदर सिर्फ चार रन बना पाए। मोस्टली मैच में टीम को अच्छा स्टार्ट दिया है। सार्किम एडवर्ड्स है दोस्तों जो कि ज़्यादातर मिडल ऑर्डर में खेलते हैं, लेकिन पिछले दो मैच से ओपन कर रहे हैं। जीरो नाबाद, इक्कीस, ग्यारह और लास्ट मैच में इन्होंने अपना खाता भी नहीं खोला था। बैटिंग के अलावा लगभग एक ओवर गेंदबाजी करते हैं। अब तक चार मैचेस के अंदर टोटल पाँच ओवर डाले हैं और दो विकेट गेंदबाजी में निकाले हैं। इनके बाद यहाँ से डेनिस स्मिथ है, ये भी दोस्तों शुरू के चार मैच में अच्छा स्टार्ट देकर आए हैं। बारह नाबाद, सत्ताईस, बाईस नाबाद, बाईस और दोस्तों लास्ट मैच के अंदर इन्होंने ग्यारह रन बनाए। वन डाउन या फिर टू डाउन बैटिंग कर रहे हैं। जोश नेल शुरू के दो मैच में ओपन करते हुए नौ और एक बनाया। लास्ट मैच में इनको नंबर चार पर लेकर आए जहां पर इक्कीस रन बनाए। इनके बाद सी विलियम नंबर पाँच पे बैटिंग कर रहे हैं। पहले मैच में तीन रन नाबाद और लास्ट मैच में पच्चीस बनाए। इनके बाद जालोन ओलिव नंबर चार, पाँच, छः हर जगह पर खेल चुके हैं, लेकिन अभी तक दस का आंकड़ा नहीं छू पाए हैं। मार्कल बेसपिटे नंबर छः और सात पे बैटिंग करते हैं। छः, दो और दस दोस्तों इनका स्कोर रहा है। और बैटिंग के बारे में बात करें तो दोस्तों एवरेज प्रदर्शन है। शुरू के दो मैच में दोस्तों एक विकेट, सॉरी दो विकेट निकाले थे, फिर बीच के दो मैच में दोस्तों एक एक ओवर डलवाया, विकेट नहीं मिला। लास्ट मैच में दोस्तों एक ओवर में इन्होंने तीन विकेट टीम को निकाल के दिए। तो दोस्तों एक अच्छे गेंदबाज हैं, पांच मैच में पांच विकेट निकाल चुके हैं, लेकिन टीम कभी दोस्तों एक ओवर करवाती है तो कई बार दो भी करवा लेती है। वो दोस्तों कैप्टन पे डिपेंड रहेगा कि कितने ओवर डालेंगे। डी हाईपिटे हैं, एक मैच में दोस्तों शुरू के दो मैच में कोई विकेट नहीं था, फिर लास्ट के जो तीन मैच है दोस्तों वहां पर इन्होंने दो विकेट निकाले हैं। इनके बाद एमिकल हैं जिन्होंने दोस्तों शुरू के दो मैचेस के अंदर कोई विकेट नहीं निकाला था, सिर्फ मार पड़ी थी। उसके बाद दोस्तों एक मैच में इन्होंने तीन विकेट निकाले, फिर चौथे मैच में फिर मार पड़ी, विकेट नहीं मिला। लास्ट मैच में मार पड़ी, अट्ठाईस रन खर्चे, लेकिन एक विकेट निकाला। तो कुल मिला के एक एवरेज परफॉर्मर गेंदबाज आप इनको बोल सकते हैं। काफ़ी पिटाई हो रही है लेकिन कई बार विकेट भी निकाल रहे हैं। रिचर्ड रोजर्स हैं दोस्तों, शुरू के तीन मैचेस के अंदर तो काफ़ी अच्छा प्रदर्शन था, तीन विकेट निकाले, लेकिन लास्ट के जो दो मैच है वहां पर रोजर्स को कोई विकेट नहीं मिला। इनके बाद रोनल विलियम पहले मैच में एक ओवर इक्कीस रन, कोई विकेट नहीं, लास्ट मैच में दो ओवर में बीस रन खर्च करके एक विकेट निकाला। बेंचेस के प्लेयर में के चार्ल्स काफ़ी अच्छे गेंदबाज हैं, तीन मैच में तीन विकेट निकाल चुके हैं। चिचेस्टर भी खेलेंगे तो दोस्तों काफ़ी अच्छा है, ओपनर बल्लेबाज हैं, बीस पच्चीस रन हर मैच में बना के आए हैं। तो दोस्तों ये कोई भी पॉसिबल चेंज आज कर सकते हैं। तो जो भी कोई चेंजेस वगैरह की इन्फॉर्मेशन होगी आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी। और टेलीग्राम के दोस्तों दो लिंक मैंने वीडियो के नीचे भी डाल दिए हैं।
अगर लिंक काम ना करे तो आप टेलीग्राम में जाके भी सर्च कर सकते हैं। आपको टाइप करना है डब्ल्यू जी एफ ट्वेंटी फोर और सर्च करके जुड़ जाना है टेलीग्राम के अंदर। अब सीधा बात करेंगे हमारी डेमो टीम के बारे में। तो यहाँ से दोस्तों डी समित को रखा है विकेट कीपिंग में, एच कैम्बल, अथानजे, डी समित, इनके बाद के पैटर्स, एम नरेन, एडवर्ड बैस्पिटे और यहाँ से जे पॉल, ए डुबसिस और दोस्तों आर रोजर्स को मैंने ट्राई किया है गेंदबाजी के अंदर। कैप्टन वाइस कैप्टन में दोस्तों अथानजे के साथ जा सकते हैं, एम नरेन के साथ जा सकते हैं, दोनों अच्छी पिक है। इनके अलावा दोस्तों डी समित और यहाँ से के पैटर्स के ऊपर भी आप ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं। बाकी दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन की जो अपडेट है वो टॉस के ऊपर डिपेंड आएगी और टॉस के बाद जो मेरी अपडेटेड टीम है वो आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हर फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम को बिल्कुल मिस मत करें। टाइप करें डब्ल्यू जी एफ ट्वेंटी फोर और सीधा सर्च करके जुड़ जाएं टेलीग्राम के अंदर। Thank you friends, all the best.